हेलो फ्रेंस अपका स्वागत है हमारे चनल इंफो कॉर्मेट जोब्स पर दोस्ते हैं आपर इंडियन एरफोस का रिजल्ट है यहां पर आपका आउट कर दिया गया है मैं बात कर रहा हूं ग्रूप सी सिविलियन की जो वेकेंशी आपकी चार वेकेंशी इंजिश में दो वे रिजल्ट आएंगे मैं आपको अपडेट यहां पर देता रहूंगा तो चेलंगे साथ जुड़े रहें और यहां पर सबसे ज्यादा है जो इंपोटेंट है कि रिजल्ट आप कैसे देखे इसके लिए दोस्तों आपर जहां पर भी आप अपना रिटन अग्जाम देने जा रही है अगर यहां पर दूर जैसे कि आप यहां पर नौर्थ से लेकर आपका चैने के अंदर साथ एक्जाम देने गए थे तो वहां पर आप डेली रिजल्ट देखने नहीं जा सकते तो इसके लिए जो लोकल कंडेट है उनसे आप संपर्क बना के रहें एक तो आपका यह तरीका है और दूसरा तरीका यह है कि मेरे पास जैसे जैसे अपडेट आता रहेगा मैं आपके साथ शेयर करता रहूंगा और दोस्तों आपका तीसरा यह है कि आपके पास लेटर भी आएगा जो रिजल्ट में पास होंगे उनके लिए लेटर आएगा तो वो लेटर लेकर आपको अगला जो प्रोसिजर होगा उसके लिए जाना होगा पर रिजल्ट जल्दी देखने के लिए ये जो फैस्ट और सेकंड तरीका है ये मैंने आपको बता है आप जो आया है रिजल्ट वो मैं आपको बता देता हूँ आपको बता है उसका वीडियो सलेशन मिल जाएगा तुरुंत वीडियो सलेशन वो भी सीधा आपके वोट्सप पर बस अपने फॉन के अंदर डाउन नोट का आप चार्ट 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 वोट्सप नमबर सेव कर लिए और चेट ओपन कीजिए फिर आपका जो भी आपका है उस सवाल की फोटो खीचनी है उसे करोप करना है और पांच सेकेंड में आपको उसका वीडियो सलेशन मिल जाएगा कलास चैसे बारा आयाइटी नीट जैई सीविएची बोर्ड और सभी स्टेट बोर्ड के बच्चों के लिए तो देर किस बात की अभी जाएए आठ चा यहां पर सबसे पहले हैं देख सकते हो कारपेंटर ट्रेड के कंडिडेट हैं यहां पर आपके कंट्रोल नंबर रोल नंबर भी दिये गए हैं और नाम भी दिया गया है यहां पर देख सकते हो बाइपोस्ट भी यहां पर बताया गया निचाए देखते हो admit card for the skill test will be sent by post to the address provide in the application form यानि कि जो application form के अदर आपने जो address दिया है उसके अंदर by post भी admit card भेज़े जाएंगे skill test के लिए और वैसे यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह लिस्ट है अलगलग के टिकरी के मैं दिखा रहा हूं इस सोट लेकर आप वीडियो रोक कर देख सकते हो इस लिस् प्रकार से पूरा आपका यहां पर यह लिस्ट है 32 पेज का यहां पर यह लिस्ट है आपका FMT के भी देख सकते हो आपका यहां पर इस परकार से कुक के देख सकते हो यह कुक के हैं यहाँ पर और इसके बाद में नीचे आपका यहाँ पर यह पेंटर के देख सकते हो आठ कंडिडेट सेलेक्टेड है इसके बाद में नीचे आपका यहाँ पर यह देख सकते हो इस टेनो ग्रेड सेकिंड के कंडिडेट है इसके बाद में आपका है हाँ पर यह अधर MTS के candidate आ गए है देख सकते हो इसके बाद में MTS का second phase है और यह भी आपका MTS के ही candidate है तो काफी candidate यहाँ पर MTS की post जैदा थी तो ज्यादा candidate इसमें select के गए है इसके बाद में आपका skill test लिया जाएगा जिसमें आपर qualify होंगे उसके आधार पर यहाँ पर डोकुमेंट वेरिफिकेस रहा आगे का प्रोसेजर है वो किया जाएगा तो MTS के बहुत ज्यादा candidate है देख सकते हो 194 और अभी भी लिष्ट आ रही है 233 238 और आपका यहाँ पर देख सकते हो 272 के बाद में भी चल रहा है 311 candidate यहाँ पर MTS के यहाँ पर है इसके निचे भी है आपका 428 candidate यहाँ पर आए है और इसके निचे भी और भी candidate है MTS के बहुत ज्यादा candidate इसमें selected किये गए है यहाँ पर देख सकते हो MTS के ही maximum candidate है 500 से ज्यादा यहाँ पर चल रहा है तोटल आपके 500-600 के तकरीबन यह आपका candidate MTS के अंदर बुलाए गए है और यह आपका fireman post के लिए आ गया है इसमें भी आप देख सकते हो यह आपका 12-12 MTS के 500 के candidate आ गए है यह आपका fireman का है तो यह आपका पूरा देख से 605 candidate MTS के अंदर selected किये गए है skill test के लिए यह fireman का list है आपका पूरा MTS का बीच का page आ रहा है निचे तो यह यहाँ पर देख सो MTS का 1300 candidate पी यहाँ पर select किये गए है यह आपका number है controlling number और यह आपका दूसरी command का है जिनका skill test है वो 28 September को है तो यह आप देख लिजेगा आपका roll number अगर मिलता है मुझे ने पता है किस command का है यह आपका गोंते सब्तमबर का है 9 बजे इनको बुलाया है और यह आपके कुछ पुराने result है 11 सब्तमबर को जो कि इनका date निकल गया तो total 32 page का यहाँ पर यह PDF है तो अगर आपको यह चाहिए तो निचे comment कर दीजिएगा मैं टेलग्राम चैलेंग पर डाल दूँगा और सभी लोग इस वीडियो को share किजेगा और चैलेंग को subscribe कर लिजेगा क्योंकि जैसे जैसे result मेरे पास आएंगे तो मैं आपके लिए update देता रहूँगा धन्यवाद जेहिंद जेपर